Hansa Hira Moti Chugna। जिस मनुष्य ने परमात्मा की प्राप्ति को अपने जीवन का ध्येय बना लिया हो और जो इस उद्देश्य की पूर्ति को ही अपना धर्म समझता हो, क्या उस मनुष्य के लिए मांस और शराब से परहेज जरूरी है? यह प्रश्न मेरे मस्तिष्क में कई वर्षों से उठता रहा है। विद्वान तथा विचारक इस विषय के अलग-अलग पक्षों पर अपनी बुद्धि के अनुसार अपने-अपने विचार प्रकट करते रहे हैं। इस विषय पर मैंने कई प्राचीन धर्मग्रंथों, भक्तों की वाणियों और गुरबाणी को पढ़ा तथा उस पर मनन किया। इसके अतिरिक्त पश्चिमी देशों के धार्मिक नेताओं और आदर्श पुरुषों की जीवनियों का अध्ययन भी भली-भांति किया। साथ ही उन लोगों की प्रवृत्ति को भी समझने की कोशिश की जिन्होंने संसार के आमोद प्रमोद में ही अपना समय व्यतीत किया है। दोनों पक्षों के अध्ययन के बाद मैंने ये अनुभव किया कि संसार में ऐसे लोगों की भरमार है जो इस रचना का अपनी इच्छानुसार अधिक से अधिक भोग करना ही अपने जीवन का उद्देश्य समझते हैं। वे सांसारिकता में बुरी तरह उलझे हुए हैं। उनके अंतर में न तो मालिक को पाने की इच्छा है और न ही वे इसकी ज़रूरत समझते हैं। जिनके जीवन का ध्येय ही रचना का भोग या इंद्रियों का सुख है, वे तो जो मर्जी खाएं और पिएं, परंतु परमार्थ के इच्छुक ऐसे जिज्ञासु मित्र या सज्जन जिनके मन में मालिक का प्रेम है, प्रभु से मिलने की तड़प है, जिनको शाश्वत आनंद की खोज है, जिनके लिए धर्म केवल दिखावा नहीं बल्कि प्राणों की बाजी है, ऐसे लोगों के लिए मांस खाना तो मना है ही, साथ ही इंद्रियों को प्रबल करने वाली, मन को इंद्रियों की ओर खींचने वाली, तन में उत्तेजना और मन में विकार पैदा करने वाली हर वस्तु का त्याग करना भी जरूरी है। इसमें तनिक भी संदेह नहीं कि मांस, मछली, अंडा और शराब रूहानी उन्नति में रुकावट डालने वाली वस्तुएं हैं। परमार्थ में उन्नति के इच्छुक व्यक्तियों को न केवल मांस, अंडे आदि तामसिक भोजन का ही पूर्णतः त्याग करना पड़ता है, बल्कि शुद्ध सात्विक भोजन भी वे बहुत कम मात्रा में लेते हैं ताकि इंद्रियां प्रबल न हों। गुरबाणी गुरमुखों के लिए अन्न पानी थोड़ा खाइया का आदर्श रखती है। एक पहुंचे हुए फकीर के ये सुनहरे वचन सदा याद रखने योग्य हैं। शरीर को जीवित रहने के लिए बहुत थोड़ी खुराक की जरूरत है। इस शरीर को जितना थोड़ा दोगे, ये आपको उतना ही अधिक काम परमार्थ में देगा।
जितना इसको ज़्यादा दोगे, ये आपको उतना ही थोड़ा काम देगा। अगर कहीं भूल या गलती से इसको मांस, मछली, अंडे का चस्का डाल दिया तो फिर इससे कोई आशा न रखो। गुरु नानक देव जी ने जपजी की सत्रहवीं और अठारहवीं पौड़ी में दोनों प्रकार की वृत्तियों वाले मनुष्य का वर्णन इन शब्दों में किया है। एक ऐसी वृत्ति वाले मनुष्य हैं जो दुनिया के भोग विलास में लीन हैं। अभी वे परमार्थी जीवन में विचरना नहीं चाहते। अज्ञानता और मनमुखता के कारण दुनिया की असलियत समझे बिना ही जीवन बिता रहे हैं। अठारहवीं पौड़ी में आप लिखते हैं, असंख मूरख अंधघोर, असंख चोर हरामखोर, असंख अमर कर जाहे जोर, असंख गलवड हत्या कमाहे, असंख पापी पाप कर जाहे, असंख कुडियार कूड़े फिराहे, असंख मलेच मलभख खाहे। दूसरी ओर इसकी तुलना में गुरु नानक देव जी सत्रहवीं पौड़ी में उन साधकों, गुरुमुखों, सतियों, भक्तों और सूरमाओं का वर्णन करते हैं जो झूठ और पाप वाली श्रेणी से अलग हैं। असंख जप असंख भाव, असंख पूजा असंख तपताओ, असंख ग्रंथ मुख वेद पाठ, असंख जोग मन रहे उदास, असंख भगत गुण ज्ञान विचार, असंख सती असंख दातार। जपजी की इन पौड़ियों से स्पष्ट है कि मांस खाने वालों को गुरु नानक साहिब ने किस श्रेणी में रखा है। मेरे कई सिख भाई कहते हैं कि ग्रंथ साहिब में मांस नहीं खाना कहाँ लिखा है। गुरु ग्रंथ साहिब परमार्थ का महान ग्रंथ और कोश है। इसमें उत्तम जीवन व्यतीत करने का सुंदर उपदेश तथा संकेत हैं जो बिल्कुल स्पष्ट हैं। असंख गलवड हत्या कमाहे, असंख पापी पाप कर जाहे का अर्थ स्पष्ट है। इन पंक्तियों से यह अर्थ निकालना कि ग्रंथ साहिब ने केवल मनुष्य की हत्या करने की मनाही की है, जीव हत्या की नहीं, वाणी के मनमाने अर्थ निकालना है। गुरु की वाणी और गुरु के शब्दों के जो स्पष्ट अर्थ निकलते हैं वे हर सिख पर लागू होते हैं। ये कहना कि अमुक जन्म साखी में गुरु साहिब ने कुरुक्षेत्र में मांस पकाकर लोगों के भ्रम दूर किए, जपजी की पंक्तियों के विरुद्ध है और लोगों को एक बहुत बड़े भ्रम में डालने के समान है। इसलिए यह साखी दूसरी कई साखियों की तरह मानने योग्य नहीं।
इस साखी का उदाहरण देने वाले ये भूल जाते हैं कि जब ढक्कन उठाया गया तो पतीले में से कड़ा प्रसाद यानी हलवा ही निकला। बिल्कुल उसी प्रकार जैसे गुरु अंगद साहब जब मुर्दा खाने लगे तो वहां मुर्दा नहीं, कड़ा प्रसाद यानी हलवा था। गुरु अर्जन देव जी इस बात को अपनी वाणी में एक और दृष्टांत देकर स्पष्ट करते हैं। वे परमात्मा से सच्चा प्रेम करने वाले शिष्यों की तुलना हंस से करते हैं, पर जो ईश्वर के प्रेम में नहीं रंगे हुए, जो कर्म कांड को ही धर्म का प्रमुख अंग मानते हैं, उन्हें बगुला भगत कहते हैं। हंसों और बगुलों की खुराक न कभी एक हुई है, न हो ही सकती है। हंसों की खुराक मोती है और बगुलों की मछली व मेंढक। आप फरमाते हैं, Hansa Hira Moti Chugna बगडड्डा पालन जावे। अधिकतर लोग मांसाहार के पक्ष में बड़ा तर्क यही देते हैं कि मांस तो सारी दुनिया खाती है, क्या वे सारे ही पाप के अधिकारी होंगे? क्या मांसाहार के कारण वे निम्न कोटि के व्यक्ति बन जाते हैं? इस बारे में मेरा ख्याल है कि केवल बहुमत का किसी पक्ष में होना उसके ठीक होने का कोई प्रमाण नहीं है। यह कह देना कि करोड़ों आदमी मांसाहारी हैं, सच्चे साधक या शिष्य के रास्ते को गलत सिद्ध नहीं करता। वे सज्जन जिनके हृदय में परमात्मा का सच्चा प्रेम जागृत हो जाता है, जिनकी वृत्ति नाम से जुड़ जाती है, वे हंस के समान स्वच्छ और सात्विक भोजन अपना लेते हैं। ऐसे व्यक्ति मांसाहार से सख्त परहेज करते हैं। मांस छोड़ देने से ही कोई मनुष्य हंस नहीं बन जाता, परंतु यदि किसी मनुष्य में ईश्वर का सच्चा प्रेम जाग उठे तो वह जीव हत्या कर ही नहीं सकता और मांस भी नहीं खा सकता। कोई भी जीव परमार्थ के मार्ग पर तब तक नहीं चल सकता जब तक उसके हृदय में दया भावना हो। उसकी तो हर जीव से साझेदारी होती है। दया धर्म का मूल है। दयाहीन हृदय में ईश्वर के अस्तित्व का अनुभव हो ही नहीं सकता। कबीर साहिब फरमाते हैं, दाया दिल में राखिए तू क्यों निर्दय होए, साईं के सब जीव हैं कीड़ी कुंजर सोए। जपजी में आया है, तौल तरम दया का पूत। राग गौड़ी में गुरु अर्जन देव जी लिखते हैं, जेते जिए तेते सब तेरे। आप बावन अखरी में फरमाते हैं, कीट हस्ती मह पूर समाने।
गुरबानी तो स्पष्ट शब्दों में कहती है, हिंसा ममता मोह चुकावे और हिंसा तऊ मन ते नहीं छूटी, जिय दया नहीं पाली। जब परमात्मा हर जीव में निवास करता है, हिंसा की मनाही है और जीवों पर दया प्रभु भक्ति के लिए जरूरी है, तो फिर ये समझ में नहीं आता कि कोई विवेक बुद्धि वाला व्यक्ति जीव हत्या करना गुरु सिक्खी यानी गुरु के शिष्यत्व के अनुकूल कैसे समझ सकता है। यह बात वैसे भी विचारने योग्य है कि अगर कोई हम पर अत्याचार करता है तो हम पुलिस और जज से न्याय की मांग करके बचाव की बात सोच लेते हैं। अगर हम मांसाहारी हैं तो शेर या बाघ का मांस तो नहीं खाते, खाते हैं तो उन मासूम जीवों का जिन्होंने हमारा कुछ नहीं बिगाड़ा। अगर ये मासूम जानवर बोल सकते और हम उनकी बोली समझ सकते तो हमें पता चलता कि वे परमात्मा के आगे क्या प्रार्थना कर रहे हैं। हे परमात्मा, आज हमारी फरियाद सुन ले। हे प्रभु, हम बेचारे जीव इतना कष्ट भोग रहे हैं। ये दुनिया वाले कब समझेंगे कि हमें भी तूने ही बनाया है। हमारी पीड़ा भी उनकी पीड़ा जैसी ही है। हे परमात्मा, इन लोगों को ये बता दे कि हम भी तेरे ही हैं। पता नहीं कब इंसान तेरी खुशी प्राप्त करने के लिए धर्म, दया और प्यार को अपनाएगा और हमें इस अत्याचार से मुक्त करेगा। हे परमेश्वर, हमारी ये प्रार्थना सुन ले। कबीर साहिब अपनी वाणी में, जो गुरु ग्रंथ साहिब में संकलित है, फरमाते हैं, वेद कतेब कहो मत झूठे, झूठा जो न बिचारे, जो सब में एक खुदाई कहत, हौ तौ क्यों मुर्गी मारे। कबीर साहिब की ये वाणी श्री गुरु ग्रंथ साहिब का अंग है और गुरु रूप है। कोई भी सिख भाई ये नहीं कह सकता कि यह वाणी कबीर साहिब की है, इसलिए लागू नहीं। जब गुरु ग्रंथ साहिब में सम्मिलित है तो वह परवान होकर या गुरु साहिब द्वारा स्वीकृत होकर ही शामिल की गई है। यह वाणी बड़े स्पष्ट शब्दों में मांस, मछली और शराब की मनाही करती है। कबीर भांग माछुली सुरा पान, जो जो प्राणी खाहे, तीरथ बरत नेम किए ते, सभै रसातल जाहें। आप एक अन्य स्थान पर फरमाते हैं।
सरजीव काटह निर्जीव पूजह अंत काल कौ भारी। और कबीर जिय जो मार जोर कर कहते हहे जो हलाल, दफ्तर दई जब काड है होएगा कौन हवाल। फिर कहते हैं, कबीर खूब खाना खीचरी जामे है अमृत लोन, हेरा रोटी कारने गला कटावे कौन। कबीर साहिब धर्म अधर्म के मामले को बिल्कुल स्पष्ट कर देते हैं और किसी प्रकार के संदेह की गुंजाइश नहीं रहने देते। आप फरमाते हैं, हे पंडो, क्यों तुम्हारी बुद्धि मारी गई है? तुम राम नाम नहीं जपते, तुम सारे परिवार समेत डूबोगे। वेद पुराण पढ़ने का क्या लाभ है अगर इन पर अमल या आचरण नहीं किया? बिना अमल के इनका ज्ञान इसी तरह है जिस तरह गधे पर चंदन लादा हो। तुमने राम नाम की गति नहीं जानी, पार किस प्रकार होगे? तुम जीव हत्या को धर्म कहते हो, तो फिर बताओ कि अधर्म क्या होता है? जीव हत्या का उपदेश देकर अपने आप को बड़े मुनि समझते हो। अगर जीवों के हत्यारे मुनि होते हैं तो ये भी बताओ कि कसाई कौन होते हैं? पडिया कवन कुमत तुम लागे, बूढ़ हुगे परवार सकल सिउ, राम न जप हो अभागे, वेद पुराण पढ़े का किया गुण, खर चंदन जस भारा, राम नाम की गति नहीं जानी, कैसे उतरस पारा। जिय बधो सो धर्म कर थाप हो, अधर्म कहो कत भाई, आपस कौ मुनिवर कर थाप हो, काकौ कहो कसाई। इसी प्रसंग में गुरु नानक साहब के इन लिखे बहुचर्चित शब्दों का वर्णन करना भी उचित होगा। मास मास कर मूरख चगड़े, ज्ञान त्यान नहीं जाने, कौन मास कौन साग कहावे, किसमें पाप समाणे। दूसरे कई शब्दों की तरह इन शब्दों को भी प्रसंग से अलग करके अपनी इच्छा से मनमाने अर्थ निकालने के लिए प्रयोग में लाया जाता है और यह सिद्ध करने का प्रयत्न किया जाता है कि गुरु साहिब ने मांस खाने की आज्ञा दी है। वास्तव में ये शब्द भी उन पंडों को संबोधित करके लिखे गए हैं जो एक प्रकार के मांस को जायज़ और दूसरे प्रकार के मांस को नाजायज़ कहते थे और जो कुछ अवसरों पर मांस खाना पुण्य समझते थे और कुछ अवसरों पर इसका प्रयोग अनुचित मानते थे। आज भी समाज में यही हालत है। आज भी हम किसी खास दिन मांस खाना नाजायज़ समझते हैं और दूसरे दिन जायज़।
सोचने की बात है कि यह रवैया कहाँ तक सही और तर्कपूर्ण है। पहले कहे गए पद के द्वारा गुरु साहिब का प्रथम प्रयोजन पंडों के मत का खंडन करना था और दूसरी ओर यह उपदेश देना था कि मांस ना खाने का अहंकार भी दूसरे अहंकारों के समान ही एक अहंकार है। हर प्रकार के अहंकार का त्याग आवश्यक है। गुरु साहिब बार बार इस बात पर जोर देते हैं कि मांस के विषय में विवाद खड़े करना व्यर्थ है। जरूरत तो ज्ञान ध्यान को समझने, परमेश्वर से प्यार करने, नाम की कमाई करने की है। गुरुबानी में ऐसी कई और पंक्तियां हैं जिन्हें अलग करके या प्रसंग से निकालकर कुछ विद्वानों ने अपने मनमाने अर्थ देकर यह सिद्ध करने का यत्न किया है कि गुरबानी मांसाहार की अनुमति देती है। जैसे हसंदिया खिलंदिया पैनंदिया खावंदिया विच्चे होवे मुकत। परंतु गुरबानी में यह एक बड़ी खूबी है कि पूरा शब्द एक ऐसे चौखटे में जड़ा होता है कि एक पंक्ति को दूसरी से अलग किया ही नहीं जा सकता। अगर इस कही गई पंक्ति को उससे पहले की पंक्ति से जोड़ा जाए तो अर्थ स्पष्ट हो जाता है। इस पंक्ति से पहली पंक्ति है, नानक सदगुरु पेटिए पूरी होवे जुगत। जो व्यक्ति अपने मन व इंद्रियों की वासना और तृष्णा छोड़कर पूरे सदगुरु की शरण में आ जाता है, उसको दुनिया नहीं छोड़नी पड़ती। हठ कर्मों के द्वारा उसे शारीरिक यातनाएं नहीं भोगनी पड़ती, बल्कि गुरु की रजा में रहकर दुनिया में हंसते खेलते खाते पीते वह प्रभु की प्राप्ति कर सकता है। कोई भी विवेकशील व्यक्ति इन पंक्तियों से यह अर्थ नहीं निकाल सकता कि गुरु साहिब ने हर चीज को खाने पीने की छूट दे दी है। अगर ऐसा होता तो गुरु साहिब कबीर जी की इस साखी को कभी भी श्री गुरु ग्रंथ साहिब में शामिल न करते। कबीर भांग माछली सुरापान जो जो प्राणी खाहें, तीरथ बरत नेम किए ते सभै रसातल जाहे। गुरु साहिब ने श्री गुरु ग्रंथ साहिब में भक्तों तथा अन्य महात्माओं की वाणी सम्मिलित करते समय सारी वाणी को गुरुमत की कसौटी पर परखा है। उन्होंने कबीर साहब के वही शब्द गुरु ग्रंथ साहिब में सम्मिलित किए जो गुरु साहिब की शिक्षा से मेल खाते थे।
उदाहरण के रूप में कबीर साहिब के नाम से संबंधित कई शब्द जो नारी का गौरव कम करने वाले थे, गुरु ग्रंथ साहिब में शामिल नहीं किए गए। इसी प्रकार बाबा फरीद के भी कई श्लोक जो गुरुमत के मूल सिद्धांतों से मेल नहीं खाते थे, सम्मिलित नहीं किए गए और बाबा फरीद के कई ऐसे श्लोकों का स्पष्टीकरण भी किया जो उनके उपदेश को भ्रम में डाल रहे थे। मांसाहार का निषेध करने वाले शब्द तथा प्रसंग इसी कारण गुरु ग्रंथ साहिब में सम्मिलित किए गए, क्योंकि मांसाहार की मनाही गुरु साहिब की शिक्षा का मूल सिद्धांत था। जपजी की पौड़ी द्वारा यह बात पहले स्पष्ट की जा चुकी है। आदि ग्रंथ की फरीद कोटि टीका उच्च कोटि के विद्वानों तथा अन्य धार्मिक नेताओं ने की है। वह टीका भी यह बात स्पष्ट करती है कि इस शब्द से किसी प्रकार भी मांस खाने की इजाज़त देने का अर्थ निकालना उचित नहीं। इसी प्रकार बसंत महला पांचवा में से आधी पंक्ति सिंह रुचे सद भोजन मांस का अर्थ मांसाहार की अनुमति निकालना गुरबानी का निरादर करना है। इस शब्द का संपूर्ण पाठ जो आगे कहा गया है, गुरु साहिब के असली भाव को बिल्कुल स्पष्ट कर देता है। गुरु साहिब दृष्टांत देते हैं कि जिस प्रकार अमली को अमल, कंजूस को धन, मोर को बादल तथा माता को बच्चा प्यारा है और सिंह या शेर को मांस से प्यार होता है, उसी प्रकार हरि के भक्तों को हरि से प्यार करके आनंद प्राप्त होता है। शब्दार्थ में भी सिंह का अर्थ शेर ही दिया गया है, शिष्य नहीं दिया गया है। हटवाणी तन माल हाट कीत, जुआरी जुए माहे चीत, अमली जीवै अमल खाए, त्यों हर जन जीवै हर त्याए, अपने रंग सबको रचे, जित प्रभ लाया तित तित लगे। मेघ समय मोर नृत्यकार, चंद देख बिगसै कौलार, माता बारिक देख आनंद, त्यों हर जन जीवै जप गोबिंद। सिंह रुचे सद भोजन मास, रण देख सूरे चित्त उलास, किरपन कौ अत तन प्यार, हर जन कौ हर हर आधार, सरब रंग इक रंग माहे, सरब सुखा सुख हर के नाए, तिसे परापत एह निधान, नानक गुर जिस करे दान। गुरु साहिबान के समय के एक मुसलमान इतिहासकार ने अपनी फारसी रचना दबिस्तान मज़ाहिब में स्पष्ट लिखा है कि गुरु अर्जुन देव जी ने एक खास हुक्म जारी किया, मांस खाना गुरु नानक के घर में मना है। इसी प्रकार छठी पातशाही के हुक्मनामे और बंदा सिंह बहादुर के हुक्मनामे जो तख्त श्री पटना साहिब से मिले हैं, संगत को स्पष्ट आज्ञा देते हैं, मांस मच्छी दे नेड़े नहीं आवना, अर्थात मांस मछली के पास नहीं जाना। सिख धर्म ही नहीं बल्कि अन्य धर्म और उनके धार्मिक नेता भी जीव हत्या और मांसाहार को परमात्मा की प्राप्ति में एक बड़ी रुकावट मानते हैं। बौद्ध धर्म के धम्मपद और लंकावतार सूत्र में स्पष्ट बताया गया है कि एक साधक के लिए मांसाहार उचित भोजन नहीं। बौद्ध धर्म के पांच मुख्य सिद्धांतों पंचशील में प्रमुख सिद्धांत मांस शराब से परहेज करना है। इसी प्रकार जैन धर्म के पांच प्रमुख व्रतों में भी जीव हत्या न करने पर बड़ा जोर दिया गया है, क्योंकि भूल से भी किसी जीव की हत्या इंसान को पाप का भागी बना देती है। अगर जिह्वा के स्वाद के लिए जीव हत्या की जाए तो ईश्वरीय न्याय उसकी क्या सजा देगा, यह अनुमान लगाया जा सकता है। संत तुलसी साहिब अपने प्रसिद्ध ग्रंथ घट रामायण में एक स्थान पर गुरु नानक साहिब की शिक्षा का विस्तार पूर्वक वर्णन करते हैं। आप गुरु नानक साहिब की महिमा करते हुए कहते हैं, साहिब नानक संत निदाना, जो कछु कहनी कही परमाना। खुद साहिब नानक मुख बानी, कही अगम कोई बिरला जानी। वह पहुँचे चढ़ी सुरती निशाने, शब्द फोड़ गए अगम ठिकाने। वह स्वामी गति अगम अपारा, तुलसी बंदय बारंबारा। जीव हत्या के विषय में गुरु नानक साहिब के विचार समझाते हुए तुलसी साहिब आगे कहते हैं, नानक साहिब बड़े दयाला, जीव हतन ग्रंथन नहीं ढाला। ये सब रीत स्वाद की लारी, स्वारथ जिब्या पेट सवारी। जीव को मारी मांस जो खाई, पुरखा तासु नरक में जाई। नानक ग्रंथ में नहीं बखाना, शब्द मांस नहीं कीन्ह विधाना।
ऋषि मुनि और संत महात्मा तो जीव हत्या और मांसाहार के इतने विरुद्ध हैं कि वे कहते हैं कि मांसाहार से मनुष्य का पतन होता है और वह घोर पाप का भागी बनता है। वे समझाते हैं कि एक तो जीव हत्या और मांसाहार से हमारी विचार शक्ति पवित्र नहीं रहती और दूसरे ऐसे हिंसापूर्ण कर्मों से उत्पन्न हुई उत्तेजनापूर्ण भावनाओं का हमारे अड़ोस पड़ोस पर तथा हमारे संपर्क में आने वाले व्यक्तियों व वस्तुओं पर भी बुरा प्रभाव पड़ता है। युद्ध इस सिलसिले का ही अंग है। जीव हत्या से अगला कदम मनुष्य की हत्या ही है। इस सिलसिले की भयानकता यहीं समाप्त नहीं हो जाती, क्योंकि हिंसा भरे विचारों और हिंसात्मक कार्यों का जो प्रबल क्रम या सिलसिला हम एक बार शुरू कर लेते हैं, वह अपना चक्कर पूरा करके ही रहता है और अंत में हम खुद भी उसकी लपेट में आ जाते हैं। भाव यह है कि हिंसा की लहरें वापस हम तक पहुंचती हैं और भविष्य में इसी जन्म में या किसी न किसी अगले जन्म में हमें उनमें गोता खाना ही पड़ता है। कर्म सिद्धांत कुदरत का ऐसा अटल कानून है जो नैतिक और आध्यात्मिक जीवन की नींव है। गुरु साहिब फरमाते हैं, दिन रात कमाईड़ो सो आइयो माथे, जिस पास लुकाईदड़ो सो वेखी साथे। महाराज सावन सिंह जी के लाखों सेवक पूर्वी और पश्चिमी देशों के वासी, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, यहूदी और पारसी मांस और शराब से परहेज करते हैं। महाराज जी मांसाहार के विरुद्ध बहुत तर्कपूर्ण और वैज्ञानिक दृष्टिकोण सामने रखते हुए समझाते हैं कि इस दृश्यमान संसार के दो हिस्से हैं, जल और थल। जल में जीव क्या खाते हैं? जीव बड़ी मछलियां छोटी मछलियों को खा जाती हैं, छोटी मछलियां उनसे छोटी मछलियों को खा जाती हैं, उनसे छोटी मछलियां और भी छोटी मछलियों को खा जाती हैं। यही हालत स्थल या जमीन पर भी है। बाज पक्षी चिड़ियों को खा जाते हैं और चिड़ियां कीड़ों मकोड़ों को खा जाती हैं। शेर गीदड़ों को खा जाते हैं, गीदड़ भेड़ बकरियों को खा जाते हैं और भेड़ बकरियां पेड़ पौधों को खा जाती हैं। गुरु नानक साहिब कहते हैं, जेते दाने अन्न के जिया बाज न कोए।
अर्थात जितने भी अनाज के दाने हैं, उनमें भी आत्मा है। यह संपूर्ण वायुमंडल जीवों से भरा पड़ा है। हमारे सांस लेते समय अनेक जीव मरते हैं। चलते फिरते समय कई जीव हमसे टकराकर मर जाते हैं, कई पैरों के नीचे आकर मर जाते हैं। पानी भी जीवों से भरा हुआ है। खुर्दबीन द्वारा देखने से पता चलता है कि पानी के एक गिलास में भी अनगिनत जीव हैं जो पानी के साथ हमारे अंदर जाते हैं और मरते हैं। पवन को लें तो उसमें भी जीव भरे पड़े हैं। अगर एक सुई की नोक भी जमीन पर रखें तो उसके नीचे भी कई जीव होंगे। सारे ब्रह्मांड में जीवों को जीव खा रहे हैं। जहां जीवों को जीव खा रहे हैं, वहां स्थायी सुख कैसे हो सकता है? शायद कोई यह प्रश्न उठाए कि जब प्रकृति का नियम ही यह है कि जीव जीव को खाए, तो फिर ऋषियों, मुनियों और महात्माओं ने मांस खाने को बुरा क्यों कहा है? ऋषि मुनियों का कहना दुरुस्त है। जब उन्होंने देखा कि सारे ब्रह्मांड में जीवों को जीव खा रहे हैं, तो उन्होंने सोचा कि कर्मों के सिद्धांत की दृष्टि से उतना ही बोझ उठाया जाए जो कम से कम हो। तत्वों की दृष्टि से जीवों को पांच श्रेणियों में बांटा जा सकता है। तत्वों से तात्पर्य आजकल के वैज्ञानिकों द्वारा बताए गए नब्बे तत्वों से नहीं, बल्कि पदार्थ की प्रमुख श्रेणियों या अवस्थाओं से है। ये तत्व पांच प्रकार के हैं और इन तत्वों के आधार पर जीवों का विभाजन इस प्रकार है। पहली श्रेणी मनुष्य की है। यह अशरफुल मखलूकात है, सृष्टि का सरताज है। इसमें पांच तत्व पूर्ण रूप से मौजूद और प्रकट हैं। दूसरी श्रेणी में वे जीव आते हैं जिनमें चार तत्व यानी पृथ्वी, जल, वायु और अग्नि पूरे हैं और एक तत्व यानी आकाश नाम मात्र है। इस श्रेणी में चौपाए और पशु आते हैं। इस श्रेणी में आकाश तत्व के नाम मात्र होने के कारण सोचने की शक्ति नहीं होती। तीसरी श्रेणी उन जीवों की है जिनमें तीन तत्व प्रधान हैं और दो तत्व नाम मात्र हैं। इसमें पक्षी आते हैं जिनमें वायु, जल और अग्नि के तत्व हैं, परंतु पृथ्वी और आकाश के तत्व नाम मात्र हैं।
चौथी श्रेणी उन जीवों की है जिनमें केवल दो तत्व हैं। इस श्रेणी में सांप, कीड़े मकोड़े आदि आते हैं, जिनमें पृथ्वी और अग्नि तत्व हैं। अंतिम श्रेणी उनकी है जिनमें केवल एक पानी का तत्व ही है, बाकी चार न के बराबर हैं। इस श्रेणी में वनस्पति जगत आता है, यानी शाक, सब्जी, फल, फूल आदि। वैज्ञानिकों ने सिद्ध कर दिया है कि कई सब्जियों में सौ में से पचानवे भाग पानी होता है। जो पाप एक मनुष्य को मारने का है, वह एक घोड़े को मारने का नहीं। अगर किसी का घोड़ा मार दें तो जज फांसी नहीं देगा। इसी तरह जो पाप एक घोड़े को मारने में है, वह एक मुर्गी को मारने में नहीं। जो पाप एक मुर्गी को मारने में है, वह एक टिड्डी को मारने में नहीं है, और जो पाप टिड्डी को मारने में है, वह एक बैंगन को तोड़ने में नहीं है। इसलिए संत महात्माओं, ऋषि मुनियों ने शाक सब्जी खाना उचित माना है। यह तो ऋषि मुनि भी मानते आए हैं कि इनमें भी आत्मा है। डॉक्टर बोस ने अपने प्रयोगों से यह सिद्ध कर दिया है कि सब्जी में भी प्राण हैं। शाक सब्जी के खाने में भी पाप तो अवश्य है, परंतु दो, तीन और चार तत्वों वाले जीवों का मांस खाने की तुलना में बहुत कम है। इनके उपयोग से कर्मों का सबसे कम बोझ उठाना पड़ता है। बोझ तो यह भी है, किंतु यह बहुत हल्का होता है और इसे रोज के भजन सुमिरन द्वारा समाप्त किया जा सकता है। हजारों मन बोझ लादने से चार पांच सेर लादना कहीं अच्छा है। इसलिए संत महात्माओं ने शाकाहार भोजन को उचित माना है और जीवों की हत्या और मांसाहार को अनुचित माना है। इसी प्रकार सरदार बहादुर महाराज जगत सिंह जी, जो रसायन शास्त्र में एमएससी थे और जिन्हें आध्यात्मिक तथा वैज्ञानिक साहित्य का गहन और विस्तृत ज्ञान था, अपनी प्रसिद्ध पुस्तक आत्मज्ञान में फरमाते हैं कि हमारा शरीर हरि का मंदिर है, परमेश्वर के रहने का स्थान है। हमें इसके अंदर मांस, अंडे, शराब आदि डालकर इसे गंदा और अपवित्र नहीं करना चाहिए। जिंदगी सबको प्यारी है। उन बेजुबान जानवरों के दुख की कल्पना करें जिन्हें रोज हमारी खुराक के लिए मारा जाता है। उन मूक प्राणियों के दुख और संताप का अनुमान लगाएं जिन्हें हम शिकार करते हुए घायल करते हैं या मार डालते हैं।
जो मनुष्य शरीर हमें परमात्मा की प्राप्ति के लिए मिला था, उसे हम परमेश्वर के जीवों पर अत्याचार करने में बर्बाद कर देते हैं। जब इंसान इस हद तक नीचे गिर जाता है तो वह हैवान से भी गया गुजरा हो जाता है। हैवान तो अपनी भूख मिटाने के लिए जीवों को मारते हैं, पर इंसान तो केवल अपनी जिह्वा के स्वाद के लिए, अपना चस्का पूरा करने के लिए ऐसा करता है और वह इतना भी सोचने का यत्न नहीं करता कि जब अपने शरीर पर जरा सी भी खरोंच लग जाती है तो वह चीख उठता है और जल्दी ही दर्द से छुटकारा पाने के लिए हाय तौबा करने लगता है। यह कितना अजीब संसार है जिसमें ना कोई सुरक्षित है और ना ही किसी को कोई अमन और शांति है। महाराज चरण सिंह जी फरमाते हैं कि जो मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे, गिरजाघर हम ईंट पत्थरों से बनाते हैं, उनकी तो हम इज्जत करते हैं, उनमें धूप जलाते हैं, कालीन बिछाते हैं, वहां जाकर कोई बुरा या खोटा कर्म नहीं करते, कोई बुरा विचार नहीं लाते, ऊंचा नहीं बोलते। पर जो जगह परमेश्वर ने अपने रहने के लिए आप बनाई है, जिसके अंदर मालिक खुद बैठा हुआ है, अर्थात हमारा शरीर और हमारी देह, उसके अंदर कभी मांस डालते हैं, कभी शराब डाल देते हैं। बड़ी हैरानी की बात है कि अपनी बनाई हुई चीज़ की तो कद्र करते हैं, पर मालिक की बनाई हुई चीज़ की कद्र नहीं करते। ईश्वरीय प्रेम के नशे में मस्त महात्मा सरमद मांस और अंडे खाने के विरोध में कहते हैं, जीवन का प्रकाश यानी परमेश्वर धातुओं में सो रहा है, वनस्पति संसार में वह स्वप्नावस्था में है, जानवरों में वह जाग पड़ता है और इंसान में पूरी तरह चैतन्य हो जाता है। बाइबल में परमात्मा ने मनुष्य को स्पष्ट शब्दों में शाकाहार करने को कहा है। देखो, मैंने सारी पृथ्वी पर हर प्रकार का अन्न पैदा किया है और हर पेड़ को फल लगाए हैं जिनमें से बीज निकलते हैं। यह तुम्हारा आहार होगा और पृथ्वी के हर पशु, हवा में उड़ने वाले हर पक्षी और पृथ्वी पर सरकने वाले हर जीव को मैंने खाने के लिए वनस्पति प्रदान की है। प्राचीन काल के उच्च कोटि के विद्वान और वैज्ञानिक पाइथागोरस मांसाहार और जीव हत्या के बहुत विरुद्ध थे।
वे जोरदार शब्दों में कहते हैं, सावधान ए इंसान, अपने शरीर को पापपूर्ण भोजन द्वारा दूषित न कर। देख, तेरे लिए उत्तम अन्न, शाखाओं पर लदे फल और बेलों पर छाए हुए अंगूर हैं। स्वादिष्ट शाक, सब्जी और वनस्पति हैं, जो अग्नि पर पकाए जाने पर मधुर और सुस्वाद हो जाते हैं और ना ही दूध व शहद की कोई कमी है। यह सुहानी धरती तुझे साफ सुथरा भोजन प्रदान करती है और बगैर हत्या तथा बगैर जानवरों का खून बहाए तुझे आहार प्राप्त हो सकता है। मीरदाद का कहना है कि परमात्मा के लिए तड़पने वाले जानते हैं कि जिस भी मांस को वे काटते हैं, उसे देर सवेर अनिवार्य रूप से उन्हें अपने ही मांस से जोड़ना पड़ेगा और जिस भी हड्डी को वे कुचलते हैं, उसे उन्हें अपनी ही हड्डी से फिर बनाना पड़ेगा और रक्त की जो भी बूंद वे गिराते हैं, उसकी पूर्ति उन्हें अपने ही रक्त से करनी पड़ेगी, क्योंकि शरीर का यही नियम है। पश्चिम के और कई प्रसिद्ध महापुरुषों ने मांस खाने को एक बड़ा गुनाह और पाप माना है। प्लूटार्क मांसाहार के विषय में लिखता है, मुझे समझ में नहीं आता कि किस तरह इंसान की आंखें जानवरों के गले कटते, उनकी खाल खींचते और उनकी बोटी बोटी कटते देखना सहन कर सकती हैं। उसकी नाक उस बदबू को कैसे बर्दाश्त कर सकती है? यह सब दुर्गंध और गंदगी क्या उसके मुंह का स्वाद नहीं बिगाड़ती? इंसान कैसे दूसरों की हड्डियों का स्वाद ले सकता है और कैसे उनके मर्मांतक घावों में से वसा और खून चूस सकता है? हम कोई आत्मरक्षार्थ बाघों और भेड़ियों को तो खाते नहीं, बल्कि हम तो ऐसे निर्दोष जीवों को मारते हैं जिन्होंने हमारा कुछ नहीं बिगाड़ा, जिनके ना तीक्ष्ण दांत हैं ना विषैले डंक, जिनको निश्चय ही प्रकृति ने सुंदरता और शोभा के लिए बनाया है। लेकिन हमें शर्म नहीं आती। थोड़े से मांस की खातिर उनसे सूर्य, प्रकाश और जीवन तक को छीन लेते हैं, जिसके कि वे अपने जन्म से ही अधिकारी हैं। लियोनार्डो दा विंची सोलहवीं शताब्दी के रेनेसां यानी पुनर्जागरण के समय के प्रसिद्ध कलाकार भी मांस खाने को मनुष्यता के विरुद्ध समझते थे। वह कई बार पिंजरे में बंद पक्षियों को खुद पैसे देकर छुड़वा देते थे। वह किसी पक्षी या जीव का कष्ट देख ही नहीं सकते थे।
उनका कहना था कि कुदरत नहीं चाहती कि एक जीव दूसरे को मारकर अपना आहार बनाए। भेड़ों, बकरियों और गायों का मांस खाने को बहुत बड़ा अन्याय मानते हुए उन्होंने कहा, जो जीवन का मूल्य नहीं समझता उसको जीवित रहने का अधिकार नहीं। John Frank, Newton, Shelley, Tolstoy आदि प्रसिद्ध बुद्धिजीवी भी धार्मिक और आध्यात्मिक कारणों से मांसाहार के बहुत विरुद्ध थे। जॉर्ज बर्नार्ड शॉ बीसवीं शताब्दी के प्रसिद्ध विद्वान हुए हैं। एक बार वे सख्त बीमार हो गए तो डॉक्टरों ने उनकी जीवन रक्षा के लिए उन्हें मांस खाने के लिए जोर दिया, पर उन्होंने उत्तर दिया, मैं अजीब स्थिति में हूँ। मुझे इस शर्त पर नई जिंदगी का भरोसा दिलाया जा रहा है कि मैं गो मांस खाना स्वीकार करूँ, परंतु दूसरों के रक्त और मांस के भक्षण से तो मैं मौत बेहतर समझता हूँ। मैंने अपनी अंत्येष्टि के लिए वसीयत कर दी है। मैं चाहता हूँ कि मेरी शव यात्रा में शोक प्रकट करने वाली गाड़ियों की जगह बैल, भेड़ें, मुर्गियों का झुंड और एक मछली घर हो। उनके गले में सफेद गुलूबंद हो जो उस व्यक्ति के लिए सत्कार प्रदर्शन कर रहे हों जिसने अपने साथी प्राणियों को खाने के बदले मर जाना बेहतर समझा। मांस खाने वाले लोगों का हाल देखकर जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने एक छोटी दर्द भरी कविता लिखी है, जिसके कुछ अंश इस प्रकार हैं। हम मांस खाने वाले वे चलती फिरती कब्रें हैं जिनमें उन मारे गए जानवरों की लाशें दफन हैं, जिनकी हमारे स्वाद के लिए हत्या की गई है। मुर्दों का मांस नोच नोच कर खाने वाले कौओं की तरह हम अपने आप को मांस पर पालते हैं। हमें इस बात की कोई चिंता या परवाह ही नहीं है कि इससे जीवों को कितनी भयानक पीड़ा होती है। सारांश। मांस, अंडे और मादक पदार्थ इंसानी खुराक नहीं है। अभ्यासियों और भोगियों की वृत्ति और खुराक समान नहीं होती। सिद्धों, साधकों और परमार्थ के मार्ग पर चलने वालों के लिए तो मांस, शराब, अंडे आदि के सेवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती। ये तामसिक वस्तुएं कर्मों का बोझ बढ़ाती हैं, जीव को आवागमन में फंसाती हैं, परमार्थ को नष्ट करती हैं तथा सुरत को बोझिल बनाती हैं।
ये मनुष्य के ध्यान को बाहरमुखी करके उसे नीचे की ओर गिराती हैं तथा काम, क्रोध आदि तामसिक वृत्तियां पैदा करती हैं। ये जीवों को रचना करने वाले से हटाकर रचना में ही फंसाए रखने के लिए काल का प्रमुख हथियार हैं। संतों का कहना है, तौल तरम दया का पूत। दया धर्म का मूल है। कोमल चित्त दया मन तारो, परमार्थ का खोज लगाना। जिस तरह दिन और रात इकट्ठे नहीं हो सकते, आध्यात्मिकता और निर्दयता, परमार्थ और मांस, शराब व अंडे इकट्ठे नहीं चल सकते। संसार के सब धर्मों के मुखियों और साधकों ने इन वस्तुओं से परहेज किया है। धरती के सभी जीव हमारी तरह जीने और सुख प्राप्त करने के अधिकारी हैं। जीवन सबको प्रिय है और मृत्यु दुखदाई। अपनी खुराक और जिह्वा के स्वाद के लिए किसी का जीवन छीन लेना समझदारी, इंसानियत और रूहानियत के विरुद्ध है। गुरु ग्रंथ साहिब की वाणी का निष्पक्ष और सही अध्ययन, भाई गुरदास की वाणी, गुरु हरगोबिंद साहिब के हुक्मनामे, बाबा बंदा सिंह बहादुर के हुक्मनामे, गुरु घर की लंगर की परंपरा और अनेक ऐतिहासिक तथा दार्शनिक प्रमाणों द्वारा पूर्ण रूप से स्पष्ट हो जाता है कि गुरु घर में कभी मांस, शराब आदि के प्रयोग की इजाज़त और रिवाज नहीं था। बाबा बंदा सिंह बहादुर से बड़ा गुरु सिख कौन हो सकता है? और दसवें गुरु की चलाई रहत आचार संहिता का उनसे ज्यादा ज्ञान किसे हो सकता है? गुरु हरगोबिंद साहब और बाबा बंदा सिंह बहादुर ऐतिहासिक दृष्टि से भी हमारे सबसे अधिक निकट हैं, इसलिए उनके हुक्मनामे पुस्तक में सम्मिलित किए गए हैं। सब नेक पुरुषों, विचारकों, संत महात्माओं के जीवन और उनके मतानुसार परमार्थ और ऊंची इंसानी रहनी में इन वस्तुओं के प्रयोग की इजाज़त नहीं है।